स्वागत है दोस्तों आपका confusion 9.2.11 में। दोस्तों यहाँ बिहार में पोस्ट ऑफिस में बहुत ज़्यादा वैकेंसी निकली है। तो यहाँ पे देख लेते हैं इंडियन पोस्ट में कितना ज़्यादा वैकेंसी है बिहार सर्कल में। तो बिहार सर्कल में लगभग एक हज़ार पदों के लिए वैकेंसी निकली हुई है। तो इसमें हम डिटेल में बात करेंगे कि किस किस पोस्ट के लिए है। तो यहाँ पे सबसे पहले बात कर लेते हैं कि ब्रांच पोस्ट मास्टर पोस्ट मास्टर के लिए निकला हुआ है, जिसे शॉर्ट में बीपीएम बोलते हैं। सेकंड है असिस्टेंट ब्रांच पोस्ट मास्टर, जिसको एबीपीएम बोलते हैं शॉर्ट में, इसके लिए वैकेंसी निकला हुआ है। और तीसरा है डाक सेवक। तो इन तीन पदों के लिए आपका वैकेंसी निकला हुआ है और तीनों वैकेंसी के लिए क्या क्या कैटेगरी है क्या क्या इसेंशियल क्वालिफिकेशन है, एज क्या माँगता है, कब से शुरू हो रहा है, लास्ट डेट कब तक है, फीस कितना लगेगा और सिलेक्शन प्रोसेस क्या है। तो ये सारा हम इस वीडियो में बात करेंगे। तो इस वीडियो में शुरू से लेकर लास्ट तक बने रहें ताकि आप लोगों को कहीं भी फॉर्म भरने में, फिलअप करने में कोई भी परेशानी नहीं होगा। अगर आप इस वीडियो को पूरा देख लेते हैं, समझ लेते हैं, तो आपको पता भी चल जाएगा कि किन्हें भरना चाहिए, किन्हें नहीं भरना चाहिए और कितना सैलरी है। तो चलिए तीन पोस्ट के लिए मैंने बता दिया और यहाँ पे देख लीजिए अलाउंस वगैरह कितना मिलेंगे। तो यहाँ पे लिखा गया है कैटेगरी वन में बीपीएम, बीपीएम के लिए आपका है, यानी कि ब्रांच पोस्ट मास्टर के लिए है। Minimum TRCA for four hours, यानी चार घंटे काम करने पड़ेंगे। Level one level one in TRCA slab में बारह हज़ार आपको मिलेगा और A B P M and डाक सेवक को दस हज़ार मिलेगा। वहीं अगर लेवल टू का बात करें तो उन्हें चौदह हज़ार पाँच सौ और डाक सेवक को बारह हज़ार रुपये मिलेंगे पर मंथ। अब आइए दूसरे तरीके, अब दूसरा बात कर लेते हैं एलिजिबिलिटी में, एज में। तो यहाँ पे आपको एज देख लेते हैं। यहाँ पे एज जो काउंट करना वो अकॉर्डिंग टू पाँच आठ दो हज़ार उन्नीस के अकॉर्डिंग करना है, ठीक है। उसके बाद एस सी एस टी के लिए रिलैक्सेशन दे दिया गया है, मतलब पाँच आठ दो हज़ार उन्नीस को जो यहाँ पे है उसके अनुसार आपका अट्ठारह से जनरल के लिए जो आते हैं मिनिमम अठारह साल, मैक्सिमम चालीस साल होना चाहिए। आ, वहीं पे क्रमशः एस सी एस टी के लिए पाँच साल का छूट है, ओ बी सी के लिए तीन साल का। इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन के लिए यहाँ पे कोई रिलैक्सेशन नहीं दिया गया है। तो करस्पॉन्डिंग और फिजिकल जो हैंडीकैप्ड हैं या फिर डिसेबिलिटीज़ के लिए भी क्रमशः यहाँ पे छूट दिया गया है दोस्तों। अब आइए एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में। तो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में यहाँ बोला जा रहा है secondary school examination pass certificate of tenth standard with passing marks in mathematics and English having been study as compulsory और इलेक्टिव सब्जेक्ट्स। यानी टेंथ में आपको मैथ्स और इंग्लिश कंपलसरी होना, पढ़ाई किया होना ज़रूरी है दोस्तों।
तो यहाँ पे टेंथ का मार्कशीट खोज रहा है, टेंथ पास होना चाहिए। और compulsory knowledge of local language, तो यहाँ पे कंपलसरी लैंग्वेज आपको उसका लोकल लैंग्वेज को आना ही होगा दोस्तों, आपको आना होगा। तो यहाँ पे चूँकि बिहार का मैं बात कर रहा हूँ तो यहाँ पे और भी स्टेट का स्टेट सर्कल में निकला हुआ है। तो यहाँ पे क्रमशः किस स्टेट के लिए कौन सा लोकल लैंग्वेज है कंपलसरी वो यहाँ पे दे दिया गया है। तो बिहार के लिए यहाँ पे आप देख सकते हैं, बिहार के लिए यहाँ पे हिंदी लैंग्वेज मांग रहा है कंपलसरी लोकल लैंग्वेज में। तो ये हो गया। बेसिक कंप्यूटर ट्रेनिंग होना चाहिए आपके पास। आ, आपके पास अगर कोई बेसिक ट्रेनिंग कोर्स सर्टिफिकेट है at least sixty days duration from कहीं से भी, training institute run by central government, state government, university, boards, कहीं से भी, या स्कूल से पढ़े हैं या फिर प्राइवेट इंस्टीट्यूशन से पढ़े हैं वहाँ पे, या ट्वेल्व में या फिर हायर एजुकेशन में आप नॉलेज लिए हैं कंप्यूटर का, तो वो भी यहाँ पे सर्टिफिकेट आपका वैलिड होगा। रेसिडेंस में यहाँ बोल रहा है the condition of residence shall apply as stipulated in rule three A. आपको पूरा यह डिटेल फिर देखना होगा रेसिडेंसी के लिए क्या मांग किया गया है। और यहाँ पे एक चीज़ और हम आप लोग को देख लेते हैं, नॉलेज ऑफ साइकिलिंग यहाँ पे बोल रहा है होना चाहिए। और एक चीज़ हाँ यहाँ पे आ गया है, यहाँ पे कुछ कैटेगरी वाइज दिया गया है जो सूटेबल हैं पोस्ट के लिए। आप देख लेंगे कि कौन-कौन से डिसेबिलिटीज़ वाले भी सूटेबल हैं इस पोस्ट के लिए। मेथड ऑफ इंगेजमेंट यहाँ पे दे दिया गया है। और कैसे सिलेक्शन होगा, फीस कितना है, सबसे पहले यहाँ पे फीस देख लेते हैं कि फ़ीस आपका जो यहाँ पे दिया गया unreserved OBC EWS male have to pay सौ रुपया, बाकी अदर को कोई फीस नहीं लगेगा। उसके बाद एक चीज़ और दिखा लेते हैं कि ला फॉर्म फिलअप का डेट कब तक है। तो यहाँ पे आप देख लेते हैं कि फॉर्म फिलअप कैसे किया जाएगा और फॉर्म फिलअप करने का कब से शुरू हो रहा है, लास्ट डेट कब तक है, यहाँ पे आपको हम डिटेल में बताने जा रहे हैं दोस्तों। तो सबसे पहले आपको लॉगिन करना होगा W W dot India post dot gov dot in या फिर app post dot in G D S online, ये वाला वेबसाइट आपको ओपन करना पड़ेगा। विथ इफेक्ट फ्रॉम पाँच आठ दो हज़ार उन्नीस से शुरू हो रहा है और कब तक लास्ट डेट है, चार नौ दो हज़ार उन्नीस तक। उसके बाद आपको रजिस्ट्रेशन कैसे करना होगा, name, father name, mobile number, date of birth, gender, community, P H, state in which tenth class passed, board in which tenth class passed, year of passing tenth and tenth class certificate number, roll number यहाँ पे मांगा गया है।
और उसके बाद देख लीजिए, आपको वेबसाइट मैंने बता दिया क्या है, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स यहाँ पे अपलोड करने पड़ेंगे। तो यहाँ पे जेपीजी या फिर जेपीईजी फॉर्मेट में आपको अपलोड करने पड़ेंगे। तो क्या-क्या अपलोड करने पड़ेंगे, एसएससी मार्क्स यहाँ पे देख सकते हैं, एसएससी का मार्क्स है, ठीक है। उसके बाद जेपीजी फॉर्मेट में 200 के बी होना चाहिए, मैंडेटरी है। Date of birth proof in date of birth is not in the SSC certificate. अगर आपका कोई डेट ऑफ बर्थ जो है वो एसएससी सर्टिफिकेट में मेंशन नहीं है तो उसके लिए कोई दूसरा आपको प्रूफ यहाँ पे अपलोड करना होगा। Mandatory in case of date of birth not available in SSC marks memo. Memo one candidates for candidates not qualified in single attempt, यहाँ पे डू डू यहाँ पे डू किया गया है। एडिशनल एसएससी मेमो टू है, आप देख सकते हैं। उसके बाद कंप्यूटर सर्टिफिकेट यहाँ पे लिखा गया है not mandatory, may be submitted to the recruiting authority at the time of appointment if got selected. कोई ज़रूरी नहीं है इसे अपलोड करना। जब आप सेलेक्टेड होते हैं तो आप जो रिक्रूटमेंट अथॉरिटी होता है उनके सामने आप कर सकते हैं, प्रस्तुत कर सकते हैं। कम्युनिटी सर्टिफिकेट में आपको मैंडेटरी कर दिया गया है। अगर O B C, S C, S T या ई डब्ल्यू एस हैं तो आपको अपलोड करना होगा। फ़ोटो आपको अपलोड करना होगा, सिग्नेचर आपको अपलोड करना होगा और सर्टिफिकेट ऑफ डिसेबिलिटीज़ आपको अपलोड करना होगा। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों कि यहाँ पे आपको मैंने सारा डिटेल दे दिया है। अगर आपको सारा डिटेल चाहिए तो आप ऊपर बताए गए वेबसाइट पे आप वहाँ से ओपन करके इसका नोटिफिकेशन आप डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर इस वेबसाइट पे जाके आप नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हैं दोस्तों। और ये न्यूज़ आप अपने दोस्तों में भी फैलाएं, जो भी इस तरह के जॉब करना चाहते हैं इंडिया, इंडिया पोस्ट में, वो कर सकते हैं। और जो मैंने वेतन बताया है उसी वेतन पे आपको काम करना पड़ेगा दोस्तों। तो इस वीडियो को, और ये बिहार सर्किल के लिए मैंने नोटिस बताया है। तो बिहार सर्किल में आपको तीन पोस्ट के लिए सारा कुछ मैंने डिटेल दे दिया है। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो बताए गए वेबसाइट पे जाके ओपन कीजिए और फॉर्म फिलअप कर सकते हैं दोस्तों। इस चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लें ताकि इसी तरह से कोई भी नया अपडेट आए तो अगर उसका वीडियो मैं अपने चैनल पे अपलोड करूँ तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके मोबाइल में चला जाए। इस वीडियो को देखने के लिए आप लोग का बहुत बहुत शुक्रिया। आपका दिन मंगलमय हो। धन्यवाद।